हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं कि आप लोगों की आज के दिन एनर्जी कैसी रहेगी। ठीक है, रीडिंग timeless है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है, collective है, सभी साइन, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। ओपन माइंड के साथ ही चेक कीजिए, जितनी रेजोनेट करे उतनी रख लें एंड बची हुई को जाने दें। So without much further ado let's get started. Positive रहिए प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए वीडियो को लाइक करें। ओम साई राम। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लीज़ डिवाइन बताएं मेरे व्यूअर्स की आज के दिन की एनर्जी कैसी है। आज के दिन यूनिवर्स बताएं, हर हर महादेव बताएं कि मेरे व्यूअर्स की आज के दिन की एनर्जी कैसी है। तो कार्ड आया है एस ऑफ सोर्ड्स। आज के दिन आपको कोई नया प्रपोजल मिल सकता है, किसी चीज़ की नई शुरुआत हो सकती है। कुछ चीज़ों को लेकर अगर आप कंफ्यूज्ड हो तो आपको किसी तरह की कोई क्लैरिटी मिल सकती है। आप कहीं ट्रैवल कर सकते हो, कहीं घूम के आ सकते हो, या अनएक्सपेक्टेडली कोई आपके घर में आ सकता है और आपको सरप्राइज़ दे सकता है। आज के दिन थोड़ा सा आप कुछ सिचुएशन में स्टक भी फील करोगे। आपको लगेगा कि आप ऑलमोस्ट रेडी हो, लेकिन स्टिल सिचुएशन फेवरेबल नहीं है, तो अभी भी आपको वेट करना पड़ रहा है। तो हो सकता है कुछ चीज़ों में आप थोड़ा सा स्टक और नेगेटिव फील करो। आज के दिन आप अपनी खुद की लाइफ पे फोकस करोगे एंड खुद को इम्प्रूव करने की भरपूर कोशिश करोगे। आप पार्लर जा सकते हो, सैलून जा सकते हो, खुद का मेकओवर कर सकते हो, कहीं ट्रैवल कर सकते हो। एंड जो लोग आपके लिए वर्दी नहीं हैं, जो सिचुएशंस आपके लिए वर्दी नहीं हैं, जो भी चीज़ें वर्क नहीं कर पा रही हैं, उनको आज के दिन आप इग्नोर करते हुए दिखाई देते हो। आज के दिन आप लाइफ में थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करोगे, जो सिचुएशन स्टक है उन पे फोकस कम करने की कोशिश करोगे, लेकिन स्टिल हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट इग्नोर नहीं कर पाओगे। टेन टू ट्वेंटी परसेंट आपकी अटेंशन वहाँ पर जाएगी। बॉटम से देखते हैं आज के दिन की क्या एनर्जी है। ओ माय गॉड, एक कार्ड चाहिए था, दो कार्ड आया है। The lovers and ten of cups. आप में से कई लोगों का फोकस शादी पर हो सकता है, रीयूनियन पे हो सकता है आज के दिन, और पॉजिटिव फोकस है। आपको लगेगा कि रीयूनियन और वेडिंग डेफिनेटली होगी और बहुत जल्दी होगी। वहीं मैं देख पा रही हूँ अगर आप लोग मैरिड हैं तो आज के दिन में आपका फोकस आपकी फैमिली, आपके बच्चे, आपके पार्टनर्स होंगे, और हो सकता है आप किसी ट्रिप पर जाएं, कहीं बाहर घूमने जाएं या कोई ऐसा प्लान बनाएं, या फिर आप में से कई लोग आज के दिन अपने पर्सन के साथ स्पेंड करें, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। आप में से कई लोगों का लग रहा है कि आज के दिन काम से छुट्टी लेंगे या फिर हाफ डे करेंगे एंड आफ्टर डैट अपने पर्सन को डेट करने जाएंगे, मिलने जाएंगे, उनके साथ टाइम स्पेंड करेंगे, मूवी देखने जाएंगे या किसी स्पिरिचुअल और धार्मिक प्लेस पे जाएंगे, ऐसी एनर्जी है। ओवरऑल आज के दिन की एनर्जी बहुत अच्छी है, बस कुछ सिचुएशन आपकी लाइफ में स्टक है जिसको लेकर आप थोड़े से टेंस हो सकते हो, लेकिन overall energy is very good. अगर मैं इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूं तो one nineteen twenty eight ten, two eleven twenty nine twenty, three twenty one twelve thirty and six fifteen twenty four, seven sixteen twenty five, ये डेट्स आपके लिए या फिर आपके बहुत किसी करीबी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं। अगर मैं जोडियक्स की बात करूं तो Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Pisces, Scorpio, सभी जोडियक्स यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन जेमिनाई बहुत प्रोमिनेंट है। So may God bless you friends. I hope ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो। अगर रेजोनेट की है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Thank you so much for watching. Bye for now, have a good day and take care.